Hello kids, how are you? I hope you all are well at home. बच्चों, आपको वर्ण प और फ लिखना सिखा दिया है। अब हाँ, आज हम वर्ण ब, भ और म लिखना सीखेंगे, लेकिन उससे पहले हम गुनगुनाएंगे। प पतंग फर फर उड़ती है, डोर जिधर चाहे मुड़ती है। फ से फल ताकत देते हैं, कई तरह के ये होते हैं। ब से बकरी भोली भाली, दूध है हल्का दो थन वाली। भ भालू है काला मोटा, खेल दिखाता खाकर सोटा। म मछली है जल की रानी, लेकिन पी नहीं पाती वह पानी। बच्चों, आज आप अपनी प्रिंटेड हिंदी नोटबुक का पेज नंबर 41 करोगे, जिसमें हम लिखेंगे ब से बकरी, भ से भालू और म से मछली। तो बच्चों, ब से बकरी के अलावा बर्तन भी होता है, भ में भालू के अलावा भेड़ भी होती है और म में मछली के अलावा मोर भी होता है। तो आज आप अपनी प्रिंटेड हिंदी नोटबुक का पेज नंबर 41 लिखोगे। अब मैम आपको बताएगी कि आपने ब से बकरी कैसे लिखना है। अब आप ध्यान से देखेंगे, ये जो डॉट है, डॉट पे पहले आप वन बनाओगे, फिर बीच से इसको ऐसे घुमाओगे, यहाँ से इसका काट दोगे और ऊपर इसके स्लीपिंग लाइन लगा दोगे। ब से बकरी। एक बार फिर से देखो, वन बनाओगे, आधा गोला बना दोगे, बीच से काट दोगे और ऊपर स्लीपिंग लाइन लगा दोगे। अब भ से भालू कैसे बनाएंगे? अब आप ध्यान से देखेंगे कि भ से भालू कैसे बनेगा। यहाँ से हम गोला बनाएंगे, इसको एक स्टैंडिंग लाइन को नीचे लाएंगे, फिर घुमाएंगे, यहाँ तक लेके आएंगे और जो डॉट है उसके ऊपर लंबा वन बनाकर, बस जो लंबा वन बनाया या जो एक स्टैंडिंग लाइन बनाई उसी के ऊपर स्लीपिंग लाइन लगाएंगे, पूरे इसके ऊपर नहीं लगानी है। फिर से देखो, ऐसे घुमाया, एक छोटा सा वन बनाया, फिर से घुमाया, फिर यहाँ से डॉट के ऊपर से वन बनाया और वन के ऊपर छोटी सी लाइन लगा दी। भ से भालू, भ से भेड़, म से मछली भी भालू की तरह ही बनेगी, लेकिन भ भ भालू में हमने आगे गोला बनाया था, इसमें नहीं बनाएंगे, इसमें हम सीधा वन बनाएंगे, इसको घुमाएंगे, फिर इसको आगे लेके जाएंगे, फिर एक वन बनाएंगे और इसके ऊपर एक बार फिर से देखो, एक छोटा सा वन बनाएंगे, फिर इसको घुमा देंगे ऐसे, जैसे भालू में घुमाया था। फिर एक लंबा वन बनाएँगे नीचे तक बड़ी लाइन में और इसके ऊपर स्लीपिंग लाइन लगा देंगे, भ से भालू। तो आप घर में ब बकरी, भ भालू, म मछली या ब बर्तन, भ भेड़, म मोर लिख, लिखोगे और बोल बोल कर लिखोगे और सुंदर हैंडराइटिंग में लिखोगे। Bye bye.